Hello everyone, we are going to discuss about the advertising objectives. So firstly हमने वीडियो बनवा बना दी थी एडवर्टाइजिंग क्या होता है। सो, उसकी फीचर्स वगैरह की बना दी थी। अब बात कर रहे हैं ऑब्जेक्टिव की। तो ऑब्जेक्टिव क्या होता है कि क्या उद्देश्य होता है? फिर सिंपली एडवर्टाइजिंग क्या होता है? किसी चीज़ को एडवर्टाइज करना मीन्स कि अवेयर करना, लोगों को इन्फॉर्मेशन देना किसी चीज़ के बारे में, उसको हम बोलते हैं एडवर्टाइजिंग। सो, इसकी ऑब्जेक्टिव क्या है? फर्स्ट बात कर लेते हैं इंक्रीज अवेयरनेस। जैसे मैंने बता दिया कि एडवर्टाइजिंग मीन्स अवेयर करना लोगों को। अपना जो अब कंपनी है वो अगर कोई कंपनी कुछ बना रही है, कोई प्रोडक्ट बना रही है, ठीक है, तो उसकी फर्स्टली ड्यूटी क्या बनती है कि वो लोगों को बताए कि हमारे पास ये भी प्रोडक्ट है। तो बताने के लिए जो यूज़ किया जाता है चैनल, उसे हम क्या बोलते हैं? एडवर्टाइजिंग। ओके, तो उसको एडवर्टाइज करना प्रोडक्ट ब्रांड सर्विस को उसको हम बोलते हैं। सो, इससे ऑब्जेक्टिव क्या है? इंक्रीज अवेयरनेस, लोगों को पता चलता है एडवर्टाइजिंग करने से। सेकंड है हमारा बिल्डिंग बिल्ड ब्रांड रिकॉग्नाइजेशन, जो establish strong memorable identify for the brand in the market. अगर हम ऐसे ही एडवर्टाइजिंग करेंगे, एडवर्टाइज एडवर्टाइजिंग के भी बहुत सारे डिफरेंस हमें हमारे पास टेक्निक्स होती हैं, जैसे रेडियो पर कर देना, न्यूज़पेपर पर कर देना, मैगजीन पर कर देना, टीवी पर कर देना। सो बहुत सारे हमारे पास चैनल्स होते हैं। सो ऐसे कर कर हम जब अपने प्रोडक्ट के बारे में, हम अपने ब्रांड के बारे में बताते हैं, तो एक तरह की क्या होता है कि हमारे ब्रांड को बिल्ड करता होता है, ठीक है। कस्टमर को पता लगता है हमारे ब्रांड का, हमारे ब्रांड नेम का, लोगों का कि क्या है। थर्ड ऑब्जेक्टिव की बात कर लेते हैं, inform educate about product. So simply first points के हिसाब से सिंपल मैच कर रहा है कि हम अवेयर करते हैं, एजुकेट करते हैं प्रोडक्ट के बारे में लोगों को कि हमारे प्रोडक्ट क्या है, उसके क्या क्या फीचर्स है, किस पर्पज़ के लिए प्रोडक्ट बना है, क्या क्या उसके फ़ायदे हैं, किस किस तरह हम उसे यूज़ कर सकते हैं। ये सब इन्फॉर्मेशन जो है कस्टमर को दी जाती है। सिंपली इन्फॉर्म करना, उसको हम कहते हैं, अ, ये एक उद्देश्य है इन्फॉर्म और एजुकेट अबाउट प्रोडक्ट। सो इसके लिए एडवर्टाइजिंग की जाती है। फोर्थ हमारा पॉइंट है persuade to take action. Means कि जब लोगों को पता चलेगा हमारे प्रोडक्ट के बारे में, अवेयर होगी, उनके पास इंफॉर्मेशन होगी, नॉलेज होगी हमारे प्रोडक्ट के बारे में, ऑब्वियस सी बात है कि वो उसे परचेज करेंगे, ट्राई करेंगे, उसको बाय करने के लिए, उसको यूज़ करने के लिए, उसके एक्शन को देखने के लिए। So persuade to take action का यही मतलब है कि उसको बाय करने के लिए ट्राई करेंगे वो, ठीक है। फिफ्थ पॉइंट हमारे पास है डिफ्रेंशिएट फ्रॉम कंपटीटर। हमारे पास अब हमने कुछ भी करना होता है तो हमारे पास जो है ना बहुत सारे प्रोडक्ट के सब्स्टिट्यूट होते हैं, ठीक है। जैसे बात कर लेते हैं कोलगेट की। कोलगेट हो गया, हमारे पास टूथपेस्ट है बहुत सारी होती है, उसके बहुत सारे हमारे पास अलग अलग जो है ब्रांड्स आ जाते हैं, ठीक है। सो वो कैसे यूनिक है दूसरे प्रोडक्ट से, एक प्रोडक्ट दूसरे प्रोडक्ट से कैसे यूनिक है, उसकी क्या उससे अलग जो है उसकी फीचर्स होती हैं, ये सब का पता चलता है कस्टमर को जब हम उनकी इन्फॉर्मेशन करते हैं कि हमारा प्रोडक्ट उस प्रोडक्ट से बहुत बढ़िया है, आप ये यूज़ कर कर देखिए। सो काइंड ऑफ थिंग्स हम एडवर्टाइजिंग करते हैं। सो that is differentiate. आगे बात कर लेते हैं सिक्स पॉइंट्स की, शेप ब्रांड इमेज और पोजिशनिंग। सो, जैसे क्या होता है कि जब कोई अपने प्रोडक्ट की जो है एडवर्टाइजिंग कर रहा होता है, जैसे जैसे वो उसकी एडवर्टाइजिंग में यू भी तरीके यूज़ करता है जो भी, सो वो क्या करता है, जो तरीके यूज़ करते हैं वो ना जो कस्टमर होते हैं, जो देख रहे होते हैं, जो इन्फॉर्मेशन ले रहे होते हैं, उनके उनके माइंड में एक ना उनका जो है एक इमेज बना देता है कि ये प्रोडक्ट कैसा होगा। जब हम मैं, मैं बोल रही हूँ आपको, मैं किसी चीज़ के बारे में बता रही हूँ, तो आप अपने माइंड में इमेज बना रहे बना रहे लेते हो ना साथ साथ में कि ये ये प्रोडक्ट कैसा होगा। सो काइंड ऑफ थिंग यही है कि शेप ब्रांड इमेज और पोजिशनिंग, जो एडवर्टाइजिंग है, जब हम एडवर्टाइज करते हैं, लोगों को अवेयर करते हैं, इन्फॉर्मेशन देते हैं, तो वो क्या करता है, ब्रांड की इमेज बना देता है कस्टमर के माइंड में। सेवन बात कर लेते हैं drive sale and revenue. So obvious सी बात है कि अब अगर प्रोडक्ट की लोगों को अवेयरनेस होगी, उनको इन्फॉर्मेशन होगी उनके पास कि प्रोडक्ट क्या है, किस पर्पज़ के लिए यूज़ किया जाता है, कैसे किया जाता है, वो ट्राई करेंगे। ऑब्वियस सी बात है वो ट्राई करेंगे। तो जब ट्राई करेंगे, अगर प्रोडक्ट हमारा बहुत अच्छा होता है, अच्छा लॉन्ग टर्म यूज़ होता है, तो वो क्या करेंगे, सेल उसकी इंक्रीज़ होगी। सेल इंक्रीज़ होगी। अगर सेल इंक्रीज़ होगी तो ऑब्वियस सी बात है प्रॉफिट जो होता है कंपनी का, रेवेन्यू जो होता है वो इंक्रीज़ होगा। ओके, सो नेक्स्ट बात कर लेते हैं remind and reinforce messaging. So या ये भी बात है, अगर कोई जो है काइंड ऑफ कह सकते हैं कि अगर हम प्रोडक्ट की बार बार एडवर्टाइजिंग इसीलिए करते हैं, बिजनेसमैन जो होते हैं बार बार उसकी प्रोडक्ट की एडवर्टाइजिंग करते हैं कि लोगों को जो है वो रिमाइंड रहे, उन, उनको एक काइंड ऑफ रिमाइंडर देना होता है कि प्रोडक्ट वो कहीं भूल ना जाए। सो उनको रिमाइंडर री इन्फोर्स करें, वो दोबारा यूज़ करें उस प्रोडक्ट को, ठीक है। एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट जो चल रहा है वो यूज़ कर रहे हैं, उनके बारे में उनकी उसकी ज़्यादा उसके में कुछ वैल्यू एडिशन कर कर कुछ भी कुछ भी जो है उसके बारे में कुछ अच्छा बताना, कुछ और और बढ़िया उसमें बताना। सो सो इसके क्या होता है कि उसको रिमाइंड किया जाता है, रिमाइंडर दिया जाता है कस्टमर को कि जो है वो प्रोडक्ट को, वही प्रोडक्ट को परचेज़ करे, किसी और कंपटीटर के पास ना जाए। Thank you so much.